हे गाइस, क्या कभी आपकी टीम में कोई पर्सन ज्वाइन हुआ है और उसने ये बोला है कि यार तूने मेरे पैसे फंसवा दिए? या कभी ऐसा हुआ हो कि आपकी टीम साइज़ तो काफ़ी अच्छा बड़ा हो गया है, बावजूद उसके आपका कमीशन है वो कम हो गया है? अगर ये दो रीज़न आपके साथ हुए हैं तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको उन दोनों प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करके दूंगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाले हैं कि जो आपका प्रोडक्ट है वो कैसा है। जैसा कि एक प्रोडक्ट है मार्केट के अंदर, उसकी डिमांड क्या है, हमें ये देखना ज़रूरी है। अगर उसकी डिमांड अच्छी खासी है, फॉर एग्जांपल हर आदमी गारमेंट्स को इस्तेमाल करता है, या सेकंड केस में हर आदमी के घर में हेल्थ एंड वेलनेस की चीज़ें यूज होती हैं, तो दोनों ही कंडीशन के अंदर ये मार्केट में चल तो रहे हैं, बट आप जो बेच रहे हैं उसमें दो चीज़ों का अब होना ज़रूरी है, तब लोग आपके पास आएंगे। पहला इसमें है कि अगर आपके प्रोडक्ट्स की क्वालिटी मार्केट से हटके है, अलग है, बेस्ट है, तो वो किसी भी प्राइस में उस क्वालिटी को परचेज करने के लिए कोई भी कस्टमर रेडी हो जाएगा। सेकंड केस में कि अगर आपकी जो क्वालिटी है नॉर्मल है मार्केट के हिसाब से, तो प्राइस मार्केट को कंपटीशन वाले होने चाहिए। अगर वो प्राइसिंग है वो अगर कंपटीशन की नहीं होगी तो भी लोग आपके पास नहीं आएंगे। तो फिर आपको लोगों के पास जाना पड़ेगा, उस प्रोडक्ट को पुश करने की बजाय आपको अपॉर्चुनिटी को सेल करना पड़ेगा। आप उनको एक चीज़ बोलोगे कि यार तू ऐसा कर सकता है, और अगर इन केस वो ऐसा नहीं कर पाता, क्योंकि एक पुशिंग प्रोडक्ट को बेचना मार्केट के अंदर थोड़ा मुश्किल हो जाता है, देन वो भी आगे अपॉर्चुनिटी बेचने की कोशिश करता है, तो उस केस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। अब भी क्या होता है कि अगर मैं एमएलएम की बात करूं, मल्टी लेवल मार्केटिंग, तो मल्टी लेवल मार्केटिंग दो तरीके से हम कर सकते हैं कि अपने लेवल को मार्केट के अंदर किस तरीके से मल्टीप्लाई करें। वो दो तरीके से हो सकता है कि एक तो मैं अपने साथ बिजनेस पार्टनर्स को ऐड करूं। अब बिजनेस पार्टनर्स तो बहुत कम लोग होंगे कि 135 करोड़ अगर लोग इस दुनिया के अंदर, इस इंडिया के अंदर हैं, तो वो सब के सब लोग नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर आएँ, ये पॉसिबल नहीं है। अभी क्या होगा कि कोई भी पर्सन है वो कस्टमर ज़रूर होता है, कि कोई भी पर्सन है, चाहे वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो कोई भी बड़ी पोस्ट वाले ऑफिसर हों, वो हर आदमी कस्टमर ज़रूर होता है। तो आप अगर किसी को बिजनेस पार्टनर बनाना चाहते हैं तो भी आपका मल्टीप्लाई होगा, और अगर आप किसी को कस्टमर बनाते हैं तो भी मल्टीप्लाई होगा। तो मैं जो जिस चीज़ को फॉलो करता हूँ वो ये है कि आप बिजनेस पार्टनर के साथ साथ कस्टमर भी बनाएं। कि अगर आप कस्टमर कब बना पाएंगे कि जब आपका प्रोडक्ट है वो एक सही क्वालिटी और सही प्राइसिंग वाला हो। अगर आपका सही क्वालिटी या फिर सही प्राइसिंग वाला प्रोडक्ट है तो आप एक नहीं, आप एक हज़ार कस्टमर के साथ भी बात कर सकते हैं। अगर आप एक हज़ार कस्टमर आप अपने आप से कनेक्ट कर लेते हैं तो वो आपसे सामान खरीदेंगे। जब आपने करना क्या है, जब भी कोई नए डिज़ाइन, नए प्रोडक्ट्स आपके पास आएँ तो आपको उनके पास सेंड करना है, और वो लोग में से अगर थर्टी परसेंट भी खरीदते हैं तो शायद हर महीने आपके पास तीन लाख से ज़्यादा की सेल होगी, जिससे आपकी नॉर्मल से नॉर्मल आमदनी है वो चालीस पचास हज़ार रुपये तो होगी ही होगी। और एक हज़ार कस्टमर से कनेक्ट होना मेरे ख्याल में कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। आप ऐसा एक साल में तो कर ही सकते हैं। अगर एक साल में भी आ, आप ऐसा कर सकते हैं तो सोचो बिना प्रेजेंटेशन दिखाना, बिना प्लान दिखाना, बिना ट्रेनिंग कराना, बिना अपलाइन डाउनलाइन की सरदर्दी के आप गारंटीड हर महीने चालीस पचास हज़ार रुपये कमा सकते हैं। अगर आप बिजनेस पार्टनर बनाते हैं तो आपका बिजनेस है वो और बड़ा होने की उम्मीद है। लेकिन वो छोटा क्यों होता है कि आप बिजनेस पार्टनर बना रहे हैं लेकिन वो लोग बिजनेस पार्टनर नहीं बना रहे हैं, वो लोग ना कस्टमर बना पा रहे हैं ना बिजनेस पार्टनर बना पा रहे हैं, तो बिजनेस और सेल्स दोनों चीज़ें जीरो हो जाती हैं। और आपका प्रोडक्ट अगर अच्छा नहीं है, अगर आपके प्रोडक्ट की प्राइसिंग वेरी हाई है, तो क्या होता है कि वो आपके टीम के मेंबर भी उस प्रोडक्ट को नहीं खरीदते हैं। अगर उनको वही प्रोडक्ट खरीदना पड़े तो वो मार्केट से जाके खरीदते हैं, जबकि वो जुड़े हुए आपके साथ और आपकी कंपनी के साथ हैं। अगर ऐसा होगा तो कब आपका बिजनेस बढ़ेगा? तो आपको ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आप अगर एक सही प्लेटफॉर्म पे हैं तो उस प्रोडक्ट का प्रमोशन करें। आप कभी भी अपॉर्चुनिटी को आगे रख के अगर बिजनेस करते हैं, हाँ बिजनेस पार्टनर बनाने के केस में आपको ऐसा करने की ज़रूरत है, क्योंकि बिजनेस पार्टनर जब आप बनाते हैं तो उसको पैसा कमाने की बातें भी हमें बतानी पड़ेंगी। बट हमें सिर्फ बिजनेस पार्टनर्स नहीं बना के हमें कस्टमर को भी हायर करना ज़रूरी है, हमें कस्टमर से भी कनेक्ट होने की ज़रूरत है, क्योंकि एक आदमी जो अपने बिजनेस से पाँच लाख रुपए महीने के कमा रहा है, वो लोहे का व्यापार कर रहा है, देन आपके हेल्थ प्रोडक्ट या आपके फैशन प्रोडक्ट्स भी वो खरीद सकता है यार, लेकिन उसके पास आप कभी नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? क्योंकि आप अपॉर्चुनिटी सेल कर रहे हो और ऐसे बिजनेसमैन या ऐसे अच्छे प्रोफाइल के लोगों के साथ अगर आप अगर सौ लोगों से भी आप कनेक्ट हो जाते हो तो आपके लाइफ टाइम की इनकम है वो बन जाती है। तो इस तरीके से आप प्रोडक्ट को आगे रख के बिजनेस कीजिए और प्रोडक्ट के अंदर दो चीज़ें ज़रूर देखिए। पहली ये कि उसकी क्वालिटी है वो मार्केट से हट के अलग है। अगर वो मार्केट के जैसी क्वालिटी है या उसके जैसी ही उसकी सारी चीज़ें हैं तो प्राइसिंग है वो मार्केट से कंपटीशन में ज़रूर हो। अगर दोनों ही चीज़ें अगर मार्केट के कंपटीशन में नहीं है, अगर उनकी प्राइसिंग भी वेरी हाई है और अगर उनकी क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं है, तो आपको फिर अपॉर्चुनिटी ही सेल करनी पड़ेगी और आपकी टीम चाहे जितना मर्जी बड़ी हो जाए, आपका कमीशन कभी बड़ा नहीं होगा।